Hey student, welcome once again to your online classes. बच्चों, लास्ट वीडियो में हमने exercise 14A का Question number 9 आपको एकदम डिटेल में समझाया था। स्पेशली एक ही क्वेश्चन के लिए हमने वीडियो बनाया था। इस वाले क्वेश्चन में हम इस वाले वीडियो में मतलब Question number 10 और 11 देखेंगे कि उन्हें कैसे सॉल्व करना है। तो चलो आप रीड कर लेते हैं Question number 10। और अगर आपने लास्ट वीडियोस नहीं देखा या फिर इस चैप्टर का कोई भी वीडियो अगर आपको चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप देख सकते हैं या ऊपर में आई बटन में क्लिक करके भी देख सकते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। Question number 10 क्या है हमारे पास? Draw a line segment A B equal to 6 centimetre. A B एक लाइन बनाना है हमें, लाइन सेगमेंट बनाना है जिसका मेजरमेंट कितना हो, 6 सेंटीमीटर हो। Take a point C on A B. अब उस लाइन में एक पॉइंट सी ले लेना है ताकि जो ए बी के अंदर ए सी बने, यानी ए से लेकर के सी तक जो लेंथ हो वो कितना हो, 2.5 सेंटीमीटर का हो। और उसके बाद फिर सी डी एक लाइन बनाना है जो कि परपेंडिकुलर हो ए बी के। तो ये सेम टू सेम क्वेश्चन हो जो हमारा 6 था उसी तरीके से बनेगा। 6 में भी हमें बोला था एक लाइन बनाना, बस वहाँ पे मेजरमेंट नहीं दिया हुआ था, यानी सेम वही काम होगा, बस यहाँ पे हमें मेजरमेंट दे दिया गया है कि लाइन आपकी इतनी ही लंबी होनी चाहिए, है ना। जो आप सी में जो पॉइंट लेंगे वो केवल ए सी का 2.5 सेंटीमीटर ही होना चाहिए। इस तरीके से यहाँ पे हमें मेजर करना है, बाकी same to same question number 6 की तरह ही बनेगा। आइए सॉल्व करते हैं। देखो इसका डायग्राम जो है कुछ इस तरीके से बनेगा। सबसे पहले आपको एक ए बी ले लेना है जो कि कितना हो तो 6 सेंटीमीटर का होना चाहिए ए बी, ठीक है। उसके बाद आप इसको मेजर करके बनाना है, यानी कि जो ए से बी तक की लेंथ है वो हमारा 6 सेंटीमीटर ही है। आप इसको इस तरीके से रूलर से मेजर कर लेंगे पहले, ठीक है। पहले वाले जो Question number 6 था हमारा, वहाँ पर हमने मेजर नहीं किया था क्योंकि वहाँ पर कुछ बोला ही नहीं था मेजरमेंट, लेकिन यहाँ पर 6 सेंटीमीटर ही बोला है, तो हम 6 सेंटीमीटर मेजर कर लेंगे रूलर से और एक लाइन बना लेंगे 6 सेंटीमीटर का। उसके बाद आपको एक पॉइंट लेना है सी, तो वो कहाँ पर लेना है, तो यहाँ ए से लेकर के 2.5 सेंटीमीटर मेजर कीजिएगा और जहाँ पर 2.5 सेंटीमीटर आएगा वहाँ पर एक पॉइंट ले लेना है सी। तो देखो इस तरीके से आपको मेजर करना है ए से, ए में रख लेना है स्टार्टिंग में, और यहाँ पर देखो आपका आ जा रहा है 2.5, ठीक है। तो वहीं पर आपको एक ले लेना है पॉइंट जिसका नाम होगा सी। तब क्या हो जाएगा, हमारा जो ए सी है वो हो जाएगा 2.5 सेंटीमीटर। तो बस यहाँ पर हम मेजर कर करके ले रहे हैं पॉइंट, और Question number 6 में हम डायरेक्ट डायरेक्ट ले रहे थे, ठीक है। अब कुछ नहीं करना, जैसे आप पहले करते थे कि सी में अपना एक कंपास रखना है और उसके बाद एक मेजर कर लेना है, एक इस तरीके से आर्क बना लेना है जिसको हम सेमी सर्कल भी बोलते हैं। तो मैं आपको दिखाता हूँ, कहाँ गया मेरा कंपास। इस तरीके से आपको सी में रखना है यहाँ पर, और थोड़ा सा बड़ा ही लें ताकि हमें जब छोटा लेना पड़े ना तो थोड़ा सा आसानी हो, तो कम से कम इतना बड़ा जरूर ले लें। तो इस तरीके से आपको एक आर्क बन जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, ए को पॉइंट लेना है, सेंटर मान लेना है ए को, और आधा सी से, यानी कि इतने से, ये ए से लेकर के बी तक का आधा कितना है, ये है हमारा, ठीक है। ये वाला जो आर्क है यहाँ से लेकर के यहाँ तक, उसका आधा यहाँ तक आ रहा है, ठीक है। तो आपको क्या करना है कि ए सी का थोड़ा सा ज़्यादा लेना है, यानी कि मोर देन ए सी। जैसे हम पहले हर क्वेश्चन में ले रहे हैं ना, आर्क जब कट करना रहता है हम क्या करते हैं, जो प्रीवियस आर्क है हमारा उसके आधा से ज़्यादा लेते हैं। तो यहाँ से आप आधे से ज़्यादा ले लो, इतना कम से कम, या फिर थोड़ा सा और बढ़ा सकते हैं, तो यहाँ तक आ जाएगा आपका। अब उसके बाद फिर ए में रख करके उसको आप ऊपर वाले को कट करो। देखो ये हमारा थोड़ा छोटा हो जा रहा है, क्या हो जा रहा है यहाँ पर, हम इसको जब इसके इतना में कट कर रहे हैं तो आ नहीं रहा है, तो मैंने और इसके बड़ा ले लिया था, यहाँ से थोड़ा सा और बड़ा कर लो आप इसको, ताकि थोड़ा सा दूर में कट हो। दूर में कट होता है ना, थोड़ा सा अच्छा दिखता भी है डायग्राम। अगर आपका पास में भी कट हो रहा है तो भी गलत नहीं आएगा, वो लाइन जो बनेगी वो सीधी बनेगी, परपेंडिकुलर ही बनेगी, 90 डिग्री की ही बनेगी, लेकिन थोड़ा सा दिखने में ख़राब दिखेगा।
इसीलिए आप इसको थोड़ा सा अपने हिसाब से एडजस्ट करके ही कट करना है, यानी कि पहले कट करके देखना कि कहाँ पर आ रहा है। अगर नीचे ऊँचे आ रहा होगा तो इसको थोड़ा सा और बढ़ा लेना। तो यहाँ पर देखो अभी हमारा आधे से भी, भी ज़्यादा कहलाएगा, ये पूरा टू नहीं कहलाएगा, कंप्लीट नहीं कहलाएगा, लेकिन आधे से ज़्यादा कहलाएगा। और अब जब आप कट करोगे देखो इतना में आ जा रहा है, तो मेरा थोड़ा ज़्यादा मैंने ले लिया, अब थोड़ा सा इसको कम कर लीजिए तो इतना में मतलब परफेक्ट आ जाएगा आपका। और यहाँ पर आपको ये कट हो जाएगा, ठीक है। कम से कम इतना साइज आपको लेना है। उसके बाद उसी लेंथ का आपको इधर लेफ्ट में रखना है, राइट साइड में, और फिर सेम वही आपको कट कर लेना है दूसरे वाले आर्क को। ये वाला हमारा जो है ये भी कट हो जाएगा सेम टू सेम इस तरीके से, इतना में आपका कट हो जा रहा है यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, इस साइड से भी कट हो जाएगा। तो जिस पॉइंट में कट होगा, ये वाला जो पॉइंट है हमारा, यहाँ पे दोनों कट हुए हैं, तो यहाँ पर एक पॉइंट बनाना है और उससे प्रीवियस वाला जो हमारा पॉइंट सी था उसको पूरा ज्वाइन कर देना है। तो ये जो हमारा सी और ये जो पॉइंट, इसका नाम फिर आप कुछ भी दे सकते हैं, डी रख दीजिए, डी में क्वेश्चन नहीं देता, मैंने पहले आर रखा था इसका नाम, लेकिन मैं बाद में क्वेश्चन रीड किया तो वहाँ पे हमें डी बोला था कि एक पॉइंट जो डी से वो कनेक्ट हो जाए, तो यहाँ पर फिर मैंने उसका नाम डी लिख दिया। तो आप सी और डी को मिला देंगे, जिससे कि ये जो लाइन बन जाएगा हमारा परपेंडिकुलर बनेगा। फिर से एक बार रिवाइज करते रहूँ, सबसे पहला लाइन ये बनेगा आपका, उसके बाद एक 2.5 सेंटीमीटर का आपको पॉइंट ले लेना है और वहाँ पर अपने कंपास को रख करके एक सेमी सर्कल बना लेना है। देन उसके बाद फिर सर जो हमारा सेमी सर्कल बना उसके पॉइंट में स्टार्टिंग में रख करके पॉइंट, इसका नाम मैंने पी दिया था, इसका नाम क्यू दिया था, पी और क्यू, इसीलिए इधर मैंने आर पे रख दिया था नाम। तो अब यहाँ पी में रखना है और हाफ से थोड़ा सा ज़्यादा लेकर के ऊपर में आर्क कट कर लेना है। उसी तरीके से सेम उसी का रेडियस का यहाँ क्यू में नाम रख करके, क्यू में रख करके कंपास को यहाँ पर एक आर्क डबल कट कर देना है, प्रीवियस आर्क को कटिंग हो जाए। और उसके बाद जो बस पॉइंट में जहाँ पर कट हो रहा है उस पॉइंट से नीचे वाले सी को आपको मिला देना है। तो बस आपका ये जो लाइन बन गया ना सी डी, ये क्या बन गया हमारा परपेंडिकुलर लाइन बन गया। इसके जो स्टेप्स हैं construction के उसको भी ईजी ईजी तरीके से आपको लिखना है। जो जो पहले आपने काम किया, तो हमने एक लाइन बनाया था A B, draw a line A B equal to six centimetre, वो लिख दिया मैंने। उसके बाद take a point on it C, इसमें एक हमने पॉइंट लिया C which A C equal to two point five centimetre, जिसमें जो हमारा ए सी था वो 2.5 सेंटीमीटर का बन गया। उसके बाद फ्रॉम पॉइंट सी, यानी कि पॉइंट सी में से हमने क्या किया, एक आर्क लिया जो कि हमारा ए बी बन गया पूरा, ठीक है। यहाँ पर हमने पॉइंट सी में से एक आर्क बनाया जो कि हमें ए बी में कट हुआ था, इसलिए हमने ऑन ए बी लिख दिया यहाँ पर। देन अब हमने पी को सेंटर माना और रेडियस लिया मोर देन पी सी से, यानी कि यहाँ से पी और ये सी, इससे थोड़ा सा ज़्यादा हमने रेडियस लिया था, तो more than P C, radius more than P C लेंगे हम और ड्रॉ कर देंगे एक आर्क, और फिर क्यू को सेंटर मारेंगे और सेम रेडियस के साथ कट कर देंगे प्रीवियस आर्क को। तो Q as a centre and same radius cut the previous arc, इतना लिख देना है आपको। ड्रॉ कर देना है सी डी, तो यहाँ पे लास्ट में ड्रॉ सी डी। अब हमको क्या मिल गया कि जो सी डी है वो परपेंडिकुलर है ए बी के। अब परपेंडिकुलर आपका बना है कि नहीं बना, अगर आपको ये चेक भी करना है ना तो आप इसको मेजर कर सकते हैं। आपका इधर वाला जो पॉइंट है, ये वाला जो एंगल बन रहा है ये भी 90 डिग्री आएगा और इधर वाला भी 90 डिग्री ही आएगा, ये इसकी खासियत होती है। और यहाँ पर से अगर आपके परपेंडिकुलर लाइन है तो यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी होगी यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी होगी ना वो इक्वल रहती है जब अगर बाइसेक्टर होता है तब। लेकिन यहाँ पर तो हमें एक साइड थोड़ा छोटा हो गया है, तो अब ये दूरी वाला तो यहाँ पर काम नहीं करेगा। जब एकदम परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होता है ना, बराबर बराबर जो कट करता है, जो हमने question number फर्स्ट सेकंड में आपको समझाया था, वहाँ से फिर परपेंडिकुलर लाइन से इधर और इधर की दूरी भी जो होती है वो बराबर होती है। लेकिन यहाँ पर नहीं होगा, ये चीज़ ध्यान रखना, क्योंकि ये हमारा पहले ही हमको बोल दिया गया था कि ये हमें 2.5 सेंटीमीटर का लेना है और केवल परपेंडिकुलर बनाना है। परपेंडिकुलर बाइसेक्टर तो ये बनेगा ही नहीं, क्योंकि हमने 2.5 सेंटीमीटर पहले इसको छोटा कर दिया, इधर वाला थोड़ा बड़ा हो गया हमारा। इस तरीके से ये हमारा परपेंडिकुलर हो जाएगा और Question number 9 सॉल्व हो जाएगा। आइए क्वेश्चन नंबर जो सॉरी 10 है जो वो सॉल्व हो जाएगा। Question number 11 भी ना वो भी सेम हमारा पिछले ही क्वेश्चन की तरह ही है, उसको आइए मैं आपको समझा देता हूँ एक बार। ये हमारा Question number 11 है, draw a line segment A B, 5.6 centimetre का एक लाइन सेगमेंट बना लेना है। Draw the right bisector of A B, यानी कि एक राइट बाइसेक्टर बनाना है हमें जो कि ए बी के ऊपर ही हो। ये सेम टू सेम देखो हमारा ये जो Question number 2 है ना पूरा वही का वही है, बस यहाँ पर हमें क्या बोला गया था कि draw a line segment A B 5.6 centimetre, यहाँ पर वही बोला है 5.6 सेंटीमीटर का ए बी बनाइए। उसके बाद बोला गया था हमसे कि draw a perpendicular bisector of A B. Perpendicular का भी मतलब होता है एकदम सीधी लाइन जिसके दोनों साइड 90 डिग्री का एंगल बने, ठीक है, यानी कि एक जो एंगल बन रहा है उसके एक साइड में वो 90 डिग्री का बने, उसे ही परपेंडिकुलर लाइन बोलते हैं हम। और यहाँ पर भी हमें बोल रहा है राइट बाइसेक्टर, इसका मतलब कि जो, जो लाइन बने ना वो बिल्कुल 90 डिग्री, राइट का मतलब ही क्या होता है, राइट एंगल का मतलब होता है ना 90 डिग्री एंगल, तो उसी तरीके से यहाँ पे राइट बाइसेक्टर बोला है। तो सीधी सीधी मतलब कि जैसा पहले आपका लाइन बना था उसी तरीके से लाइन बने और बाइसेक्ट करे दोनों को, यानी कि दोनों जो लाइन है हमारा ना ए बी 5.6 है वो एकदम बीचों बीच से कट हो। तो ये Question number मैंने आपको 1 जो बताया था और सेकंड बोला था मैंने ख्याल से कि मैं आप बना ले खुद से, उसको मैंने आपको समझा भी दिया था, तो उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप जाकर के देख लीजिएगा। सेम वही जो स्टेटमेंट्स पहले लिखे थे आपने स्टेप्स वही यहाँ पर भी लिखना है, बस वहाँ पर आपने लास्ट में परपेंडिकुलर बाइसेक्टर लिखा था, यहाँ पर राइट बाइसेक्टर लिखेंगे। जो हमारा कंस्ट्रक्ट होगा ना डायग्राम वो भी सेम टू सेम इसी तरीके से होगा, Question number 1 और 2 की तरह ही यहाँ पर बनेगा। आई होप आपको समझ में आया हो। Thank you for watching.